हेलो एप्रिवान वेल्कम बैक तो माई चैनल मैं मिडाले मिंसिंग आप सभी कर स्वागत करती हुँ आज मैं आपको बताने वागे हुँ बहुत ही इंटरेस्टिन चीज और जो कि बहुत ही जरूरी है आज हम उसके बारे में बात करने वाले हैं जो कि है वेट लूज करने की आज कल हमारे बिजी श्यडूल और गलत खान पीन की वज़े से खाने पीने की वज़े से वेजे से वेट काफी बढ़ जाता है और उसे कम करना बहुत ही मुश्किल होता है तो मैं आपको कुछ आसांटी टेप्स देने वाली हुँ जिसे कि आप इसली बेट लूज कर सकते हो और ज्यादा महनुस भी नहीं लगेगी थोड़े कम समय में और थोड़ी कम एफ़र्ट से आपको लूज कर सकते हो अच्छा खासा तो आज हम बात करने वाले हैं जिन टेप्स के बारे में वह मैं आपको चार से पार्च पॉइंट बताने वाल है, मैं पानी पीने का सही तरीक एना पानी पीना चाहिए पानी पीने की क्या तो पानी किस समय में कैसे help करता है यह मैं आपको पहले भी पता चुकी हूँ तो जब मोस्ट इपर्टन थे कि पानी हमें सही मात्रा में पिना चाहिए बानी की कमी नहीं हो रिजिशरी के अंदर यह भी मेंटेंट करता है वेट को हमारे दस सेकेंड मोस्ट इंपर्टन थे कि मीठा है जो चिनी हो थी बहुत जादा के ररीज होती है। इसने मीठा आपने डह है ब्लाप सकती है लिए बात में निकाल देना चाहिए यह बहुत सारे कॉलिटी में इनके बारे में पहले बारे में पहले बाता है बस आज मैं आपको इसलिए आपसे टिप्स बताने वाली हूँ कि आपको बेट भूस के लिए जो बहुत जादा है आपको आठ गंटे के परयाख नीम पी लेनी चाहिए यह भी बहुत इंपॉर्टन होते हो जब आपके नीन पूरी नी होती हुए तो यह भी आपके बढ़ने कारह होता है एंड नेक्स थिंग इस कि आपको 30 मिनट के एकसाइस वाक चो भी आपको योगा त्विमिंग कर सकते हो वह आपको करना चाहिए जरूर क्योंकि यह बहुत इंपॉर्टन होता है तो इससे भी अपने डाइट में जरूर्वर शांबल करना चाहिए तो इसे भी कोई भी चीज जहना चाहिए बताने के लिए और ऐसा नौकि फिर मुझे भी बीच में वीडियो रूपना पड़े तो फिर यह सब बाते चोड़ते हैं मैं आपको जो टेप्स बताई हैं आपको पानी सही से पीना है आट ग्लाज आपको मीठा नहीं काना है आपको ग्रीन करना चाहिए तो यह कुछ पांस चाहिए ने बताई हैं इनको पनाई है अपना दिन में आपको फरक पता से जाएगा बढ़ा होगा तब ही आपको फरक पता से लेगा आप एक दू दिन करके छोड़ देंगे या दो-चार दिन करके या हाफते पर कर तो फिर आप उसके लि कि आपने कितना वेट दूस किया और अगे मैं मैं मेल देंगों आपको नेक्स्ट उडियो में निग्जाकारी के साथ अपर सची बाते बताऊंगे मैं आपको तब तक के लिए बाए बाए